हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे अंडे की इतनी ज्यादा मज़िदार रेस्पी जो कि खाने में बहुत ही ज्यादा टेश्टी होता है बिल्कुल नए और बिल्कुल डिफ्रेंट तरीके से आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं तो देरेगी इस बात की चलिए फिर इस रेस्पी को बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए एक मिक्सर जार में हमें डालना है प्याज तो यहां पर मैंने एक बड़े साइच का प्याज जिसमें से आधा मैंने इस तरीके से कट किया है आधा मागे यूज करेंगे उसे के साथ मैंने अध्रेक लसून एड़ किया एक चमस धनिया बीच और आधा चमस इस पर काले मिर्च दो सूखी हुई लाल मिर्च इस पर डालेंगे पानी और इसका एक फाइन पेश्ट बना करके तयार कर लेंगे इस तरीके से यह देखिए और चलिए इसे रखते हैं सैड में चलते हैं कुकिंग की प्रोसेस पर तो कड़ाई में डालेंगे ओल तो जैसे ही गरम हो जाए उसमें आधा चोटे चमच मैंने इस पर जीरा एड़ किया जीरा के चटकने के बाद हमें इसमें एड़ करना है यह जो मसाले अध्रयक लसून धनिया कालिमेश हमने पीसा था वह एड़ करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करते हुए मसाले को अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका पानी उट्रयए vibe हो जाए मसाले यह बहुए बहुए अच्छे से भूनजाए और इसमें एड़ करना है और ऑडिमें लिए जितंगें इसमें इसमें टमाइडS लितम इन एक बेर लिए जिसने बारीक किटक कर लेते हैं और उसके बाद दोस्तों अभे हम इसमें सूखी मसाले आड़ करते हैं जो हम रागुलर यूज करते हैं घर पर तो इसके लिए स्वाद के नुसार सबसे पहले नमक एड़ किया आधा चोटा चमच हल्दी पॉडर आधा चमच धनिया पॉडर आधा चमच जीरा प अच्छे से गला लेना है ताकर जो इसके ग्रेवी है ब कि एतना ही हमें चाहिये अब हम इसमें दो जरुवत की आनुसार जीतने ग्रेवी हमें रखने हैं उतने ही हमें पानी आट करना है और पानी एड़ करने के बाद इसे चमच चलाते हैं अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इस तरीकी से अगर आप ये रेस्पी बनाते हैं न दोस्तों बहुत ही ज़्यादा टेश्टी बनती है बिल्कुल डिफरेंट तरीके से ये रेस्पी बन करके तयार होती है जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लगीगी और दूसरे साइड यहाँ पर मैंने एक प्लेट पर इस तरीके से हमें अंडे को फोड लेना है और उस पे एड़ करेंगे नमक, स्वात के अनुसर और साथ ही हमें इसमें एड़ करना है बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्श और धन्या पत्ती जो कि मैंने इस रेश्वी में से एक बड़ी साइज का प्याज यूज किया है आधा मैंने स्टार्टिंग में एड़ किया था आधा हमने अभी एड़ किया हरी मिर्श धन्या पत्ती को भी डालने के बाद इसे अच्छे सी विसकर की हल्प से विसकर लेंगे और यह देखिए बहुत अच्छे से सभी को यहां पर फेट लेना है ताकि जो अंडे है ना बहुत ही ज़्यादा फ्लैवर फुल बने मतलब प्याज हरा मिर्श धनिया पत्ती नमक वगिर सब मिक्स होकर अंडे जब पकता है ना इसे इसका स्वात जो है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है तो इस तरीके से मैंने घर की कोई भी एक प्लेट ले ली या कटोरी ले ली उस पे हमें ऑईल को अच्छे से ग्रिस कर लेना है इस तरीके से ब्रश की सायता से या फिर हाथ की सायता से और इस तरीके से कर्ची के माद्दियों से हमें इस पे जो अंडे को हम यहां पर इस तरीके से कटोरी पर एड़ कर दिया और उसके बाद यह जो ग्रेवी है ना इसके उपर हमें कोई भी घर पी जो कटोरी रहती या प्लेट रहती वह रख देनी है और इसके उपर थोड़ा सा पानी डाल दे देना जाकि इसके उपर जो हम अंड़ा पकानी के निटिक मिडिये मीडियम व्लेम पर पकाया मैं जो बेंट टक उपकाई यह दो एन्युवर्न इसके गया। मजा और उल्पानी कटोरी पराइड को तो गेखे यह इन देता है है और यह इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यहां पर बहुत अच्छे से जो गल लनेई थी यह देखी नहीं रही है कि टमाटर गई तो गई कहां और यह देखी बहुत इशानदार यहां पर ग्रीवी बंद करके तयार हुई है अंड़ चैक कर लेते हैं यह देखे अंड़े भी बहुत अच्छे से यह पर पग गए हैं तो हमें इस तरीके से कोई वेक चमच की सहायता से उ हटाएंगे और हमें इसे प्लेट पर निकाल लेना है तो यह बहुत ही आसानी से निकल जाते है क्योंकि हमने स्टार्टिंग में इस काटोरी पर तेल लगाया था और आप काटोरी में भी देख सकते हैं एकदम बहुत अच्छे से निकल गई है बिल्कुल भी नहीं चिपकी और उसके बाद हमें इसकी पीसेस कर लेनी है तो यहाँ पर मैं एक जो पीस साइस था ना उसके हम यहाँ पर दो पीसेस करेंगे चाहाओ तो आप यहाँ पर चार या छे पीसेस भी कर सकते हैं जैसे आप केक्षा पर थोड़ी बड़े-बड़े इसके चंक्स रहेंगे ना तो खाने में और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है यह देखिए बहुत अच्छे से फ्लावरफुल अंडे बन करके पक करके यहां पर बिल्कुल तैयार है तो चलिए अब हम इसे एड़ करते हैं ग्रेवी में फ्रेंड्स अंडे की रिस्पी तो आपने बहुत बार क्योंकि बहुत बार खाई होगी मैंने भी आपसे हर बार अलग अलग नए ने प्रकार के अंडे की रिस्पी शेयर किये पर आप एक बार यह रिस्पी जरूर ट्राइ करिएगा सच में आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा आप से जरूर पूछेगा कि आपने इसे कैसे बनाया क्योंकि सच में होती ही इतनी ज़्यादा यह रिस्पी टेश्टी है ग्रेवी के साथ हमें अंडों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे अच्छे सहां पर सेट कर लेना है ताकि जो ग्रेवी का जो फ्लैवर है ना अंडे की हर एक पीसे में बहुत अच्छे से सम पस मैंने उसे पांच मिनट तक लो फ्लेम पे पकाया और पांच मिनट के बाद देख सकते हैं बहुत ज़्यादार अंडे की यह बिल्कुल नए प्रक्त तरीके से नए सौध वाली रिस्पी बंद करके तयार हुए आप इसे चावल पराथा रोटी किसी के साथ भी खाएंगे कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताईएगा रिस्पी पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें साथ ही इसी तरह की नए नए रिस्पी देखने के लिए चैनल को जरूर सस्क्राइब करें क्योंकि हम आपके लिए रोज एक नए रिस्पी लेकर आते हमारी पूरी कोशि कि रोज आपके लिए एक अच्छी अच्छी नए नए रिस्पी लाए तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बैल आइकन भी प्रेस करिए गाता कि जब भी हम कोई न्यू रिस्पी अप्लोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले मिलते हैं फिर एक और नए सिदार से रिस्पी के जाद बाबाई